इंशिन पर्जिन टेक्स्ट के अनुसार सन 531 AD में शत्रंच का खेलता आविशका भारत में हुआ इस समय के एक भारत्य राजा को उन दिनों एक बहुत बड़ी चिंता सता रही थी वो एक बड़ी उल्जन में था जिसका तोड मिलना बहुत जरूरी था इस राजा का नाम था राजा बलहेद राजा बलहेद के राजे के नागरे जुए की पुरी लत्थ के शिकार हो चुके थे और इनका भविश्य दिशाहीन हो चुका था जुए के बड़ते लत्थ ने राजा बलहेद को बड़ा चिंतित कर रखा था इससे छुटकारा दिलाने और अपनी प्रजा को इंटेलिजन बनाने के लिए इस भार्तिय राजा ने एक नए खेल की रचना का आदेश दिया काफी सोच विचार और बहुत मेहनत के बाद एक नया खेल बना जिसका नाम पड़ा चतुरंगा जिसका संस्कृत मीनिंग है चार अंगो वाला जो उस समय के सेना से मेल खाती है हाथी, घुर सवार, रत और पैदल सेना के साथ उसके भी चार भाग हुआ करते थे शुरुवात में इस स्केल में पासा यानी डाइस का इस्तमाल हुआ करता था जिसकी वजह से इस स्केल में ना सिर्फ स्किल बट लखी होना भी जरूरी था